The internet is full of bro science, fake knowledge, half information or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr.Paramjeet, आप देख रहे हैं Dr.Education. दोस्तों, कोरोना वायरस के बारे में सबने सुना है, सबको उसके बारे में बेसिक पता है, लेकिन गलत जानकारी भी बहुत ज़्यादा है। सा इंडिया के अंदर आजकल स्कूल कॉलेज मॉल्स बंद हो रहे हैं, दुकानें खुद खोल रहे हैं लोग, लेकिन ये दिन दूर नहीं है कि दुकानें भी बंद होंगी। जी हाँ, ये सच्चाई है, दुकानें भी बंद होंगी। इसीलिए नहीं कि बाहर दुकान खोल के बाहर निकलोगे तो कुछ हो जाएगा उस इंसान को जो खोल के बैठेगा, ऐसा नहीं है। ये उस प्रकार की महामारी नहीं है कि हर बीमार इंसान मरी जाएगा। जैसा हम पहले भी बता चुके हैं, अस्सी परसेंट लोगों को हॉस्पिटल तक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हल्की फुल्की बीमारी हो हो सकती है, हो सकता है वो भी ना हो, ठीक हो जाए। तो क्यों क्यों फिर दुकानें और ये बंद करने की ज़रूरत पड़ रही है? दोस्तों, किसी भी एरिया में जब एक हाईली कंटेमिनेटिव कम्युनिकेबल डिजीज आती है, हाईली कम्युनिकेबल डिजीज आती है जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल सकती है, एक पैंडेमिक होता है, हमने बताया आपको पहले पैंडेमिक क्या है। तो होता क्या है कि दो तरीके से काम हो सकता है। नंबर एक <clears throat> number एक हो सकता है कि बहुत जल्दी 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 सबको फैल जाए, बहुत जल्दी जल्दी फैल जाए, सबके सब बेफिक्र होके घूम रहे हैं और जो पेशेंट है वो आपके पास आ रहा है, खांस रहा है, पब्लिक में जा रहा है, स्कूलों में एक से हजार को, सौ को लोगों को, सौ से हजारों को, लाखों को होते जा रहा है। इस तरह से क्या होता है, जो जो लोगों की मात्रा है, जितने लोगों को होना है, राइट, वो बहुत जल्दी जल्दी बढ़ जाता है। एक स्टीप राइज आता है पेशेंट्स में, बहुत जल्दी जल्दी, राइट। और ये स्टीप राइज जो आता है, ये अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि उत, उतने ही ज्यादा लोगों को फिर उतने ही ज्यादा लोगों को इंफेक्शन होगा। अब याद रखिए, इस वायरस के थ्रू जो डेथ रेट है, जो पेशेंट सीरियस होंगे वो होंगे एक से तीन परसेंट, कभी कभी चार परसेंट भी हो सकता है। मतलब अगर हजार लोग हजार लोग इन्फेक्ट होंगे, सौ लोग इन्फेक्ट होंगे तो तीन चार मर सकते हैं, सीरियस होके मर सकते हैं। तो सोचो अगर लाखों, अरबों, पूरी दुनिया के लोग इन्फेक्ट हो जाएंगे तो कितने लाखों लोग मरेंगे। ये बात और है कि उनमें मेजॉरिटी पचास साठ सत्तर साल के ऊपर के लोग होंगे। ऐसे लोग होंगे जो ऑलरेडी बहुत सालों से सिगरेट पीते हैं, सी ओ पी डी है या कोई किसी प्रकार की इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज स्टेट है, कैंसर है, कोई सीरियस बीमारियां हैं, बार बार भर्ती होते हैं, ऐसे लोग होंगे। लेकिन इनको बचाने के लिए आपको अपना फर्ज निभाना होगा और हमें डॉक्टरों को, कम्युनिटी को, डब्ल्यू एच ओ को इस तरीके के रूल्स लागू करने पड़ते हैं। जब एक ऐसी बीमारी जब एक फेज टू फेज टू से निकल के थ्री पे आ जाती है, phase three, phase two, phase four, ये सब क्या है? जैसे वो चाइना में था तो चाइना में वो सिर्फ उस उधर के एरिया का था, वहां से एक के वहां से जो बाहर आ रहा है, वहां से जो बाहर आ रहा है उसमें इन्फेक्शन है, वहां से मान लो इंडिया में कोई आ गया तो वो आपका सिर्फ फेज वन तक है। फेज वन से जब वो आए हुए पेशेंट, जिस जिस वो पेशेंट जहां जहां जा रहा है, मान लो वो दिल्ली में आया, वो दिल्ली में आया तो दिल्ली के अंदर एक जगह पे जहां वो गया वहां उसने किसी को इन्फेक्शन दे दिया। तो जब ऐसे कुछ एरियाज में हो जाता है कि उसने किसी को इन्फेक्शन दे दिया तो वो फेज टू हो जाता है कि इन्फेक्शन उस एरिया में, उस कंट्री में, उस शहर में फैल रहा है, फैल रहा है, तो वो फेज टू है। फेज थ्री हो जाता है एक पैंडेमिक का, एक कम्युनिकेबल डिजीज। ये सारी डिजीज का यही है, कोरोना वायरस का अलग नहीं है। हर पैंडेमिक, हर डिजीज जो कम्युनिकेबल होती है, जो फैलती है, वो ऐसी होती है। फेज थ्री हो जाता है जब, जैसे दिल्ली में हो रहा है, लेकिन मान लो कानपुर में एकदम से एक पेशेंट मिल गया, कानपुर में तो कोई था ही नहीं, कोई बाहर से आया ही नहीं, पता ही नहीं चला कहां से पेशेंट आया। तो जब ऐसे स्पोरेडिक केसेस आने लग जाएं, जब पता ही नहीं है, तो फिर पॉसिबल होता है कि वायरस एक्चुअली फैल रहा है और कहां से पेशेंट कहां चला गया। हो सकता है दिल्ली में किसी के पास आया, उसने किसी को फैलाया, वो कानपुर गया, वो कानपुर में फैलाया, तो अब जो है वो कहीं भी हो सकता है। अब वो पूरे इंडिया में कहीं भी हो सकता है। दिल्ली से गए लोग कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पूरे जगह फैला सकते हैं। तो अब वो फेज थ्री में आ जाता है और फेज थ्री सबसे ज्यादा घातक भी होता है, सबसे ज्यादा तेज भी होता है, सबसे ज्यादा खूंखार भी होता है। इसी तरह इसीलिए जब फेज थ्री शुरू हो रहा है तब जो भी बाहर भीड़ में जाएगा उसको रिस्क है, जो भी बाहर भीड़ में जाएगा रिस्क है। तो घर में मास्क पहनने से की जरूरत नहीं है, अपने घर में, अपने ऑफिस में, बंद कमरे में मास्क पहनने से नहीं बचोगे, लेकिन बाहर जाओगे जहां पे भीड़ है, भीड़ वाले इलाके में जाओगे तो चांस है कि एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे को, कोई भी एक पेशेंट से आपको हो सकता है। इसीलिए प्रिकॉशंस लिए जा रहे हैं, इसीलिए स्कूल बंद किए जा रहे हैं कि एक पर बच्चे को, स्कूल के हजारों बच्चों को हो सकता है, इसीलिए मॉल्स बंद किए जा रहे हैं, एक जगह से दूसरे को हो सकता है, इसीलिए जिम बंद किए जा रहे हैं, राइट। इसीलिए ताकि ये अब फेज थ्री में जो राइज आने वाला है पेशेंट्स का, जो आएगा, जैसा मैंने कहा था दो सौ गुना बढ़ेगा, तो बढ़ेगा वो, क्योंकि यही यही होता है। ये पहली बार नहीं हुआ है, याद रखिए, ये पहला वायरस नहीं है ऐसे आने वाला। बहुत सारे वायरसेस आ चुके हैं, बहुत सारे पैंडेमिक हो चुके हैं। हिस्ट्री निकाल के अगर आप देखेंगे तो यही कर्व अभी ऊपर जाने वाला है। आपका, हमारा, गवर्नमेंट का, हेल्थ केयर इंडस्ट्री का, डब्ल्यू एच ओ का कोशिश क्या है? कोशिश ये है कि ये जो कर्व है ये ऊंचे जाने की जगह फ्लैट हो जाए। फ्लैट का मतलब क्या है, ऊंचे का मतलब क्या है? जब ऊंचा जाता है ना तो तुरंत सबको हो जाता है, तुरंत मेजॉरिटी लोगों को हो जाता है, और फिर कुछ ही हफ्तों में, कुछ ही महीनों में, कुछ ही दिनों में बेसिकली फिर ये फट से नीचे आ जाता है। फिर जैसे चाइना के अंदर हुआ, अब चाइना के अंदर अब इक्के दुक्के पेशेंट्स आ रहे हैं, इक्के दुक्के नए पेशेंट्स आ रहे हैं, बाकी जितने लोग हैं अस्सी नब्बे परसेंट लोगों को ऑलरेडी हो चुका वहां के, जो बच गए बच गए। वैसे ही इंडिया में अगर होगा तो इंडिया में भी हजारों लोगों की जान जाएगी। उसमें कोई आपका चाहने वाला हो सकता है, कोई आपका पड़ोसी हो सकता है, कोई आपका घर वाला हो सकता है। इसीलिए इसीलिए गवर्नमेंट के तरफ से, डब्ल्यू एच ओ के तरफ से ये फेज थ्री के लिए सब चीजें बंद हो रही है, और इसीलिए आपको अपने घर पे कुछ सामान रख लेना है, प्रिपरेशन करना है। प्रिपरेशन करना है कि हो सकता है एक महीना दो महीना बहुत ज्यादा बाहर ना जाना पड़े, जा जा पाए आप, बहुत ज्यादा बाहर जाना जा ना पाए तो ऐसा नहीं कि बाहर निकले कि कुछ हो जाएगा, नहीं, बाहर निकलते हो तो प्रोटेक्शन पहन के निकलना है। बाहर, घर से बाहर जब फेज थ्री शुरू हो जाए, जब आप भीड़ में जाए, अपने प्राइवेट कार में बैठ के जा रहे हो तो प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है, ए सी लगाओ, खिड़की लगाओ तो कोई दिक्कत नहीं। बात समझे? प्रोटेक्शन क्या, मास्क पहनना है। किसी भी पर्सन जो खांस रहा है, जो छींक रहा है, उसके पास जाते हुए, तो भीड़ में जब आप पच्चीस लोगों के आसपास हो तो क्या पता किसका है, तो बीस पच्चीस लोगों के पास मास्क पहन के जाना है। अगर आप मान लीजिए हैंड सैनिटाइजर लेके घूम रहे हो तो hand sanitizer is not better than soap and water. तो बेसिक चीज है, मुंह और नाक को हाथ लगाना बंद कर दो, क्योंकि हाथ के अंदर टच होने वाले, टच हो गया वायरस तो अंदर नहीं जाता। तो आप सेफ हो जब तक आपका मुंह और नाक कवर्ड है या बंद है और आप आसपास नहीं है किसी पेशेंट के। तो हॉस्पिटल, पब्लिक प्लेसेस जितने भी ऐसे हैं, मेट्रोज, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट, इन जगहों जाने से पहले मास्क पहन लें। अगर भीड़ में जा रहे हैं तो, अकेले हैं तो मास्क की जरूरत नहीं है। और मास्क हर रोज या एक दिन छोड़ के, दो दिन छोड़, आपको डिस्पोज करना भी है। मास्क कैसे पहनना है वो जाके डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट्स पे चेक करें। मास्क सही से फिट होना चाहिए, ताकि और कहीं से आप किसी को खांस के वो ना फैला दो, खासकर अगर आप पेशेंट हो, अगर आपको खांसी आ रही है तो। तो प्रिवेंशन क्यों है? ताकि वो जो बेल कर्व है वो कर्व ऊपर जाने की जगह स्लो हो जाए, वो एक महीने में सब कुछ निपट जाने की जगह दो महीने तीन महीने चलेगा, लेकिन कम लोगों को नुकसान होगा, कम लोग मरेंगे, इसीलिए ये सब हो रहा है। तो इन सब में घबराइए मत, घबराना नहीं है। आज भी ये बीमारी उतनी ही डेंजरस है जितना मैं पहले बताया। आपको यंग लोगों को ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट चांस है। अगर आप इटली का भी डेटा निकाल के देखोगे, जहां एक दिन में ढाई तीन सौ लोग मरे, इटली के अंदर एक दिन में ढाई तीन सौ, आप डेटा निकाल के देखोगे तो छप्पन परसेंट लोग पचास परसेंट के ऊपर अस्सी साल के ऊपर थे, अस्सी के ऊपर, जिनकी इम्यूनिटी कम हो जाती है या कोई ना कोई बीमारी होती है। उसके ऊपर तीस परसेंट लोग सत्तर साल के, और उसके बाद तेरह पंद्रह परसेंट लोग चालीस साल के ऊपर थे, साठ सत्तर साल के ऊपर। सिर्फ चालीस साल के नीचे जो मरे थे उसमें साठ साल के नीचे जो थे वो ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट थे और चालीस साल के नीचे zero point three percent. Zero point three percent में सोचो कौन होगा, वो जिसने अपनी लंग्स को बीमार कर रखा है, वो जो अपना ख्याल नहीं रखता वो होगा। तो अपना हेल्थ हेल्दी रहिए, अपना हेल्थ का ख्याल रखिए। हो सकता है आपने आज तक उल्टा सीधा तरीके से जिया हो, आज से हेल्दी लाइफस्टाइल जीनी शुरू करो। हो सकता है आपके पास कुछ हफ्ते हो, कुछ महीने हो, जब आपके अंदर कोरोना वायरस आ जाए, तब आप हेल्दी होने चाहिए, तब आपकी लाइफस्टाइल हेल्दी होनी चाहिए, आपके मन में डर नहीं होना चाहिए, आपका कॉर्टिसोल कम होना चाहिए, आपको panic नहीं होना चाहिए, आप रिलैक्स्ड होना चाहिए, आपका पेट भरा होना चाहिए, आपने खाना अच्छे से खाना चाहिए, आपको पानी अच्छे पीना होना चाहिए, आपने स्मोक नहीं होना चाहिए, हवा अच्छी चाहिए, आपके अंदर विटामिन भरपूर चाहिए, पानी ज्यादा चाहिए, नारियल पानी पीजिए, बढ़िया आप अपने विटामिन फ्रूट्स खाइए, ये सब रहेगा तो आप बच जाओगे, सब बच जाएंगे। सो नॉलेज चाहिए, panic नहीं चाहिए। panic क्यों नहीं चाहिए हमने पहले बता चुके हैं। सो होगा, अभी दिक्कत बढ़ेगी, एक आध महीने एक दो महीने और बढ़ सकती है दिक्कत। तो अपने आप को प्रिपेयर करो, माइंडसेट प्रिपेयर करो, रिलैक्स रहो। जो हेल्दी हैं उनको खतरा नहीं है, जो बीमार रहते हैं उनको ये हेल्दी बनने की कोशिश करनी है बस। बाकी इसके जो मिथ्स हैं कि मुझे क्या करना, मुझे क्या नहीं करना, मैं बीमार हूं तो मैं क्या करूं, ये इससे हो जाएगा कि उससे हो जाएगा क्या, उन सब के बारे में हम फिर बात करेंगे। Thank you so much, please share the video.